पिछली वीडियो में हमने देखा कि थायराइड हार्मोन बनता कैसे है। अब हम इस वीडियो में देखेंगे कि ये ब्लड में पहुंचता कैसे है बनने के बाद। तो पहले स्टोरेज देखते हैं कि ये फॉलिकल में स्टोर होता है और बहुत मंथ तक, ऑलमोस्ट फोर मंथ तक ये रह सकता है फॉलिकल में ही स्टोर्ड। और, और इसी कारण थायराइड की डेफिशिएंसी होती है तो फोर मंथ तक तो पता ही नहीं चलता है। तो अभी फॉलिकल के अंदर थायरो थायरोग्लोबुलिन चेन में thyroxine T three T four present है। अब ये फॉलिक्यूलर सेल के अंदर कैसे आते हैं हमें वो देखना है। तो होता क्या है, फॉलिक्यूलर सेल सीडोपोडिया फॉर्म करता है और उसमें एक्सोसाइटोसिस प्रोसेस के थ्रू वेसाइकुलर फॉर्म में ये चेन अंदर आ जाएगी सेल के अंदर। अं-, अंदर सेल में प्रेजेंट है लाइसोसोम्स, तो लाइसोसोम प्रोटीएजेस सीक्रेट करेंगे। लाइसोसोम के पास हाइड्रोलेज एंजाइम होते हैं ना, तो उसी में से प्रोटीएज जो प्रोटीन को तोड़ते हैं वो हार्मोन इस चेन को ब्रेक कर देंगे, टी थ्री टी फोर अलग हो जाएंगे और टी थ्री टी फोर अब ब्लड में एंटर कर जाएंगे। पर जो थायरोग्लोबुलिन चेन में एम I T और डी I T present थे वो नहीं जा पाते हैं, तो आयोडोटायरोसिन आयोडीनेज होता है, वो उसमें से आयोडीन को निकाल के वापस फॉलिकल में भेज देता है और टी थ्री टी फोर बनने के लिए। और अगर ये एंजाइम काम नहीं करता है तो आयोडीन डेफिशिएंसी हो सकती है। T three T four blood में आ गए, वो आगे ट्रांसपोर्ट कैसे होते हैं, तो वो या तो ग्लोबुलिन या प्री एल्ब्यूमिन या एल्ब्यूमिन में बाइंड होके जाते हैं। मैक्सिमम तो ग्लोबुलिन से अटैच होके जाते हैं, बट बहुत रेयर कुछ एल्ब्यूमिन से। नाउ नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि ये ट्रांसपोर्ट होने के बाद कैसे एक्शन करता है, क्या इसके फंक्शंस हैं।